नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रमेश जोशी आज आपके स्वास्थ्य को लेकर तीन चीज़ें बताऊंगा। अगर आप उन्हें नित्य सेवन करते हैं तो आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम कहीं ना कहीं अपने स्वास्थ्य के प्रति इतने ज़्यादा सचेत ना होकर उसके दिन प्रतिदिन हमारा स्वास्थ्य गिरता जाता है। तो हमें ये देखना है कि हम क्या चीज़ें खाएं, क्या चीज़ें ना खाएं, क्योंकि हर चीज़ में केमिकल इस मात्रा में है कि हमको ये पता नहीं चलता कि हम कितने मात्रा में पेस्टिसाइड खा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा वाइट कद्दू की। अगर हम वाइट कद्दू खाते हैं, नॉर्मली वाइट कद्दू हम अपने घर के बाहर टांग लेते हैं या उसको तोड़कर गाय भैंसों को खिला देते हैं, जबकि उसके अंदर इतनी एनर्जी होती है, जब वो बाहर टांग कर हमें अच्छी एनर्जी अंदर दे सकता है, जब हम उसको खुद खा लेंगे तो वो हमें कितनी एनर्जी देगा, ये सोचने का विषय है। या कुछ ना कर कर हम सफ़ेद कद्दू का जूस पिएं, उससे हमारे अंदर जो सकारात्मक ऊर्जा है उसका संचार होगा और वो हमारे को कैंसर अगर किसी को है तो उससे लड़ने के लिए भी वो हमारे अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी के रूप में काम करेगा। साथ ही साथ हमको ये देखना है, जो दूसरा है वो है हमारा शहद। शहद की मात्रा भी हमको उसमें लेनी है, क्योंकि कद्दू का जो जूस है वो बहुत ठंडा होता है, उसकी तासीर ठंडी होती है और हो सकता है किसी को नज़ला जुकाम बुखार भी हो जाए। तो हमको ये देखना है कि हम शहद जो कि हमारे, अगर उसका गुण देखें तो वो ऑलरेडी हमारे ब्लड से मिलता जुलता है। वो एक ऐसी नेचुरल चीज़ है जिससे कि हम अपने स्वास्थ्य को बहुत बेहतर कर सकते हैं, अपने हाजमे को दुरुस्त कर सकते हैं। तो शहद का आप कोशिश करें कि दिन में एक चम्मच शहद ज़रूर लें, चाहे किसी भी रूप में आप ले रहे हों। उस शहद को हमें खाना बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ है कि हम अपने खाने में सुबह के समय नाश्ते में मूंगफली का इस्तेमाल करें। मूंगफली एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर हम तीन से चार घंटे भिगो के रखें या छः से आठ घंटे के बीच भी हम इसको भिगो के रख सकते हैं। उसको भिगोने के बाद आप उसे मिक्सी में क्रश कर लें। जब आप उसे मिक्सी में क्रश करने जाएंगे तो आपको मिलेगा कि आप उसमें जो भी आपका पसंदीदा फ्रूट हो उसके साथ उसको क्रश कर लें और उसमें थोड़ा सा हनी डाल लें, शहद डाल लें, फिर उस पेस्ट को ले आएँ। अगर वो पेस्ट आपको गाढ़ा महसूस होता है तो उसमें थोड़ा लिक्विड बना के उसे लिक्विड फॉर्म में लाकर आप उसको पीने योग्य भी बना सकते हैं। अगर डायरेक्ट पियेंगे उस पेस्ट को तो आपके पास पूरे दिन भर के लिए चार से छः घंटे के लिए एनर्जी शरीर में भरपूर मात्रा होगी उस पेस्ट को पीने से, और आपको किसी भी तरह की बीमारी नहीं पकड़ेगी। तो कोशिश करें कि आप ये तीन चीज़ों का सेवन अपने जीवन में ज़रूर करें। धन्यवाद।